15 महीने पहले वारांसी जन्पत के ममईया ग्राम में अपसा अंसारी सहीदपुर 500 लोगों को पान्मी सम्मंदी समस्याओं का सामना करना पड़ रहा था मैंने उनकी समस्याओं को दूर करने के लिए उस पर 15 महीने पहले एग वीडियो गनाई थी जिलावारांसी पोष्ट चोलापुर ग्राम ममईया के अपसा अंसारी 15 साल की हैस तुर्की मासूम सी बच्ची पानी की समस्याओं के लोगों के लिए ऐसी ही समस्याओं पान साल से लेकर अब तक बरकरार पड़ी है है जोड़ा झाल सकनार के लाधे पानने on involved a और यह कुला पानी के लिए घ्राटको सब्सक्रार पानी के रहाँ खालना हिस पानी क बता है यह तो पानी इतने दिनों से आमारे फ़ुला है यहां आप पानी आज तक नहीं लगा यहां चापना कर अब दिनों से इहां बहुत ज्यारा दिक्कत पानी के लेकर और इहां की जमता और इहां के इस लिए बहुत परसानी होती हैं, बच्चियां कपड़ा नहीं कचार पाती हैं, साइडंग से अपना ड्रेस धो नहीं पाती हैं। और मुझे खुशी है कि उस वीडियो के माद्यम से और समुधाय को संगठित कर उनके सहयोग से उस समस्या पर बदला ला पाई हूँ। नल लगने से घर में पानी मील जा रहा है, बच्चे है इसकूल जा रहे हैं समय से, लड़के नहीं हैं बच्चे तो फिर पानी के लिए तरस जाती थी, लग गया बहुत बड़ा एहसान हो गया आप लोगों का। वीडियो के मादयन से नल लगने से हम लोग बहुत खुस हैं, हमारा धन्यवाद है कि आप लोग जहां भी जाए और इसी तरह नल लग आप कोई समस्या हो तो आप लोग प्रा करें। बदला इस तरह के सुगया बीच में सबनम जी आप आई थी, वीडियो द्वारा सभी लोग गाउं को एक अत्रित की आप सबको जुटाई और हम लोग को समस्या को सुनी, जो उचादिकारी हैं या हम लोग को गरीबी देखकर आपने जो वीडियो से आपने जो वीकार किया हम लोग के लिए उसे आप से हम बहुत संतुष्ट हैं, आप से हम लोग बहुत खुश भी हैं, चाकि यहां की जनता जो अथल प्रयास के बाद जो यहां चापा कर लगना था, वो आ गया है मैं चाहती हूँ कि ऐसे ही समस्याओं पर वीडियो बनता रहे और समाज में ऐसे ही बदलाव आता रहे मैं शबना वारांसी जिने के उत्तरप्रदेश से इंडिया अनहट के लिए